Hello dosto, क्या आप भी इस प्रॉब्लम से काफ़ी परेशान हैं? जब आप अपना mobile यूज करते हैं तो आपका mobile अपने आप Switch off हो जाता है और फिर उसके बाद अपने आप Switch on हो जाता है। तो दोस्तों ये problem मेरे साथ भी देखने के लिए मिल रही थी और मैं इस प्रॉब्लम से काफ़ी परेशान था। तो मैं आपको इस video में दो सबसे बड़ी ऐसी खास ट्रिक बताऊंगा जो आपको इस प्रॉब्लम को दोबारा फेस करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो दोस्तों इसके लिए यहाँ पर आपको Video को कंप्लीट देखना है और आपको Video को बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है। तो चलिए बिना किसी देरी के Video को स्टार्ट करते हैं। और दोस्तों Video शुरू करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर ले और Video पसंद आए तो Video को लाइक जरूर करें। तो चलिए बिना किसी देरी के Video को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको अपने मेमोरी को देखना है कि आपकी मेमोरी कितनी भरी हुई है। अगर आपकी मेमोरी 80% से ज़्यादा भरी हुई है तो यहाँ पर आपको उसे खाली कर देना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मेरी मेमोरी जो है इंटरनल अभी 91% भरी हुई है। तो यहाँ पर आपको इसे 20% खाली रखना है, कभी भी आपको इसे 100% नहीं भरना है। यहाँ पर आपको इसे 80% ही भरना है, इसे यहाँ पर आपको 80% यूज़ करना है। यहाँ पर आपको इसे 20% हिस्सा आपको खाली छोड़ देना है, वरना अगर आपका ये 100% भर जाएगा या फिर 90% हो जाएगा तो ये अपने आप ही Switch off होने लगेगा, Hang करेगा और Switch off हो जाएगा। तो आप इस प्रॉब्लम को इससे भी ठीक कर सकते हैं। तो सबसे पहले आपको यही करना है कि आपकी जो इंटरनल मेमोरी है उसे यहाँ पर आपको थोड़ा खाली रखना है, लगभग यहाँ पर आपको 20% खाली रखना है। उसके बाद यहाँ पर मैं अब आपको बता देता हूँ यहाँ पर आप दूसरी ट्रिक में क्या करेंगे। तो दोस्तों यहाँ पर मैं आपको दूसरी ट्रिक बता देता हूँ कैसे आप इसे सोल्व कर सकते हैं। दोस्तों अगर आप अपने mobile में एक्सटर्नल मेमोरी का यूज करते हैं तो कई बार क्या होता है कि हमारी जो एक्सटर्नल मेमोरी होती है वो यहाँ पर हमारी फाइलें करप्ट हो जाती हैं, उस मेमोरी की हमारी कुछ फाइल करप्ट हो जाती हैं जिससे हमारा mobile Hang करता है और अपने आप Switch off हो जाता है। तो यहाँ पर अगर आप अपने mobile में एक्सटर्नल मेमोरी यूज करते हैं, एसडी कार्ड यूज़ करते हैं, तो यहाँ पर आप उसे यूज़ ना करें, क्योंकि हमारे एसडी कार्ड ज़्यादा समय तक नहीं रुकते हैं, वो अपने आप ही करप्ट हो जाते हैं जिससे हमारा mobile Hang हो जाता है। तो यहाँ पर आप अपने mobile में कोई भी एक्सटर्नल मेमोरी का यूज़ ना करें, तो आप इस प्रॉब्लम को आसानी से सोल्व कर सकते हैं। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको Video काफ़ी पसंद आई होगी। तो आज के लिए इतना ही, मैं मिलता हूं आपको नेक्स्ट Video में।